आईपिल का दसवा सीजन खत्म हो गया है जिसमें मस धोनी की टीम राइजिंग पूने सूपर जाइंस आईपिल का खिताब एक रन से गवा बैठी पूने की आईपिल फाइनल में बेहद नाट किया तरीके से हार के बाद क्रिकेट जगत से काफी प्रतिक्रियाएं आ रही है इसी बीच मस धोनी की पुरानी टीम चन्ने सूपर किंग्स ने अपनी वापसी को लेकर एक ट्वीट किया है आईपिल 10 की समापती के बाद अगले साल CSK की वापसी के लिए चर्चाएं अभी से तेज हो गई है तो उसकी आदिकारिक पुष्टी CSK ने भी अपने ट्विटर हैंडल पर कर दी है CSK ने अपने ट्विटर हैंडल पर लिखा है कि हम अगले साल आ रहे हैं और CSK वापस आ रहा है हम अगले साल आ रहे हैं और CSK वापस आ रहा है आपको बता दें कि महेंदर सिंग धोनी और CSK का नाता काफी मजबूत था सुरेश रैना, रविचंदरन अश्विन, ड्वेन ब्रावो, रविंदर जडेजा जैसे खिलाडी इस टीम की जान थे CSK ने हमेशा अपने खिलाडियों पर भरोसा दिखाया टीम ने हमेशा वही किया जो फैसला भारत के सबसे सफल कप्तान महेंदर सिंग धोनी ने लिया CSK दो बार की IPL चैंपियन रह चुकी है मुंबई को IPL में कोई टीम पहले टक कर देती थी तो वो CSK थी अब अगले साल CSK की वापसी से IPL की लोग प्रियता और रोमांच दोगुना हो जाएगा आपको बता दें कि CSK के मालिकों के सट्टे बाजी में फसने की वज़ा से चैंड़ी सूपर किंग्स के उपर दो साल का प्रतिबंद लगाया गया था जो अगले साल खत्म हो जाएगा